हेलो फ्रेंड, आज हम अपने Pharma Path चैनल पे देखने वाले हैं एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में जो कि Pharmacist की वेरियस पोस्टेड निकल के आई हैं, जिसमें हम total number of Pharmacist posted की बात करेंगे, जो कि एडवर्टाइजमेंट नंबर फेज ट्वेल्थ 2024 selection post. यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो है हमारा Pharmacist की पोस्टेड निकली हुई हैं। तो इसमें हम Pharmacist की लगभग 44 पोस्टों पे वेरियस वेरियस जगह पे निकली हुई हैं। नंबर ऑफ पोस्ट टोटल जो है पोस्ट हमारे Pharmacist की 44 पोस्टें निकली हुई हैं। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं, देख लेते हैं कहाँ कहाँ पे ये वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो ये वीडियो वो हम आपको बताना चाहेंगे, ये वीडियो जो है थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन हम यहाँ पे आपको फुल्ली डिटेल वीडियो बताएंगे, जो कि आपको स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से वेरियस Pharmacist की पोस्टेड निकली हुई हैं और उसमें कैटेगरी क्या है और लास्ट डेट इसका क्या है और एप्लीकेशन फ़ीस कितनी लगने वाली है, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं क्या करके। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि इसकी एप्लीकेशन डेट कब से स्टार्ट हो रही है। एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट 26 फरवरी 2024 से ही, ही हो गई है और ये 18 मार्च 2024 तक इसका लास्ट डेट चलने वाला है। और एग्ज़ाम डेट की कंप्यूटर बेस्ड होने वाला है और जो कि मई छः आठ मई तक कंप्लीट हो जाएगा। इसका टेंटेटिव वो जारी हो चुका है और फाइनल जो है वो आपको हमारे Pharma Path चैनल के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं किस प्रकार से इसका जो है बहुत ही लॉन्ग जो है पेजेस है ये। तो इसमें हम आपको जो इम्पोर्टेंट है वही हम आपको दिखाना चाहेंगे। इसमें एज जो है वो 18 से 40 साल 35 साल तक रहने वाला है और आपके कैटेगरी वाइज उसमें एज रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। और किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है फॉर्म को इसमें भी बताया गया। जैसे कि यहाँ पे आप एग्ज़ाम पैटर्न पैटर्न देख सकते हैं, सब्जेक्ट कौन-कौन से पूछे जाने हैं, जनरल इंटेलिजेंट है, जनरल अवेयरनेस है, क्वांटिटी एप्टीट्यूड है, बेसिक रिथम स्किल के अकॉर्डिंग इंग्लिश लैंग्वेज पूछा जाना है, जो कि 60 मिनट आपको sixty minute for the candidate eligible for the, आपको इस प्रकार से आप फुल्ली देख सकते हैं। मैक्सिमम जो है टोटल ऑफ नंबर आप बात किया जाए तो आपका 200 नंबर का पूछा जाना है, जिसमें आपके सौ सौ क्वेश्चन रहेंगे। तो इसमें जो है आपके निगेटिव मार्किंग भी है, जो कि ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो कहने का मतलब एक बट्टा चार जो है नंबर काटा जाएगा। इस प्रकार से आप इंस्टॉल करते हुए आएंगे। अप्लाई करने का यहाँ पे है फंक्शन भी दिया गया है, किस प्रकार से आपको इमेज फ़ोटो वगैरह लगाना है। तो इस प्रकार से आप आ जाएंगे इंस्टॉल करते हुए, जो कि हम बात करेंगे अपने कि नंबर ऑफ वैकेंसीज़ के बारे में कहाँ कहाँ पे निकली हुई है। तो इस प्रकार से इंस्टॉल करते हुए आ जाएंगे, जो कि हमारे हमारे Pharma Path चैनल के माध्यम से आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएगा और सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम से भी जा कर के आप ये पूरा डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें हम चौवालीस Pharmacist पोस्टों के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे इस प्रकार से आएंगे आप, आने के बाद आपको इसी प्रकार से इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करते हुए जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोटो वगैरह के बारे में भी बताया गया है कि इस प्रकार से फ़ोटो नहीं लगाना है, कुछ एडिटिंग करके। तो चलिए यहाँ पे अपने जो है Pharmacist के पोस्टेड के बारे में बात कर लें। जैसे कि आपको हम बताना चाहेंगे कि यहाँ पे सीरियल नंबर रहने वाला है, यहाँ पे जो है ये सीरियल नंबर रहने वाला है, रजिस्ट्रेशन नंबर जो रहने वाला है, पोस्ट नंबर रहने वाला है, पोस्ट का नेम क्या है, डिपार्टमेंट क्या है, एज क्राइटेरिया कितनी रहने वाले, पे लेवल है, और यहाँ पे आपका वैकेंसीज़ की कैटेगरी रखी गई हैं। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं सबके बारे में। तो यहाँ पे पहला जो हम बात करेंगे अपना Pharmacist की, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे Pharmacist एलोपैथिक Pharmacist, जो एज क्राइटेरिया जो रखा गया है, और सी जी एच एस चंडीगढ़ में ये है, जो कि आपके नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें कि अलेवन पोस्ट Pharmacist की हैं, जो आपके कैटेगरी वाइज आपको एस सी में एक पोस्ट, एस टी में एक पोस्ट, ओ बी सी में तीन पोस्ट, you are जो जनरल है पाँच पोस्ट, ई डब्ल्यू एस में एक पोस्ट है। तो आगे अपना जो है बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो Pharmacist की वैकेंसी कहाँ पे निकली हुई है, तो इसी प्रकार से आप इंस्टॉल करते हुए आएंगे।
तो नेक्स्ट जो है हमारा Pharmacist की पोस्ट आप देख सकते हैं कि यहाँ पे Pharmacist की निकली हुई है। तो इसमें जो है आपका एक पोस्ट है जो कि एससी के लिए है, यहाँ पे एक पोस्टेड है जो कि एससी के लिए है। और चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि हमारा नेक्स्ट कहाँ पे है। तो इस प्रकार से इंस्टॉल करते हुए आएंगे तो यहाँ पे हम आपको दिखाना चाहेंगे जो Pharmacist एलोपैथिक की है, जो कि एक पोस्ट है एससी के लिए, ये भी एक पोस्ट है एससी के लिए। और आगे चलिए दिखाते हैं आपको जो नेक्स्ट अपना Pharmacist की वैकेंसी है। इस प्रकार से इंस्टॉल करते हुए आएंगे, यहाँ पे सीरियल नंबर आप नोट करते जाएंगे ताकि आपको ढूंढने में आसानी हो। तो यहाँ पे सीरियल नंबर देख सकते हैं, Pharmacist की जो है पोस्टर निकली हुई है, नंबर ऑफ पोस्ट थ्री है, जो इसमें है जर्नल के लिए तीन पोस्टेड निकली हुई हैं। तो आगे बात कर लिया जाए जो हमारा है Pharmacist की पोस्ट, यहाँ पे आगे यहाँ पे Pharmacist एलोपैथिक की पोस्टेड जो है इसमें जो है नंबर ऑफ पोस्ट जो है फाइव है, जो कि एससी के लिए एक, एसटी के लिए जीरो और ओबीसी के लिए एक, जर्नल के लिए दो और ईडब्ल्यूएस के लिए एक। जो number of total of post है Pharmacist की वो है फाइव। और आगे देख लेते हैं, इसमें आगे देखते हैं अपना जो आगे हम देखते हैं यहाँ पे आके आप देखेंगे इस प्रकार सीरियल नंबर 237 यहाँ पे एलोपैथिक की जो है सेवन पोस्टें निकली हुई हैं, जो कि कैटेगरी वाइज आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो है एससी के लिए दो पोस्ट, ओ एसटी के लिए जीरो, ओबीसी के लिए तीन, जर्नल के लिए दो, ईडब्ल्यूएस के लिए जीरो और नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे है सेवन पोस्टेड हैं। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। जो अगला देख लेते हैं, यहाँ पे हमारा Pharmacist का जो है पोस्टेड निकली हुई हैं। सीरियल नंबर आपको फ्रेंड याद करना है, सीरियल काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आपको ढूंढने में काफ़ी दिक्कत हो सकती है। इस प्रकार ये आपको एलोपैथिक Pharmacist की हैं, जो नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर लिया, एससी के लिए दो पोस्ट हैं, total number of post two posted हैं और सबके लिए जीरो जीरो हैं। आगे बात कर लिया जाए हमारा जो Pharmacist के लिए यहाँ पे आप आएंगे तो इसी प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। अब आगे बात कर लिया जाए तो हमारा Pharmacist के लिए यहाँ पे देख सकते हैं, ये है जो है थ्री पोस्टेड है, जिसमें हमारे थ्री पोस्टेड हैं। इसमें आपको जर्नल के लिए एक दो पोस्ट और ईडब्ल्यूएस के लिए एक, एक पोस्ट, टोटल पोस्ट जो है हमारे थ्री पोस्टेड हैं यहाँ पे। और आगे बात कर लेते हैं हम अपने नेक्स्ट Pharmacist पोस्ट के लिए। तो यहाँ पे आप आएंगे, अपना नेक्स्ट देखेंगे जो Pharmacist के लिए पोस्टेड निकली हुई हैं। ये लंबा थोड़ा वीडियो हो रहा है, बशर्ते ये आपके लिए हेल्पफुल वीडियो रहने वाला है, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो रहने वाला है। यहाँ पे इसी प्रकार से आपको अपने पीडीएफ में आ जाना है और इंस्टॉल करते हुए देखना है। Pharmacist की जो है पोस्टें यहाँ पे देख सकते हैं, जो है Pharmacist की पोस्ट है, नंबर ऑफ टू पोस्टेड है, जिसमें हमारा एससी के लिए एक पोस्ट है और जनरल के लिए एक post, number of post two posted हैं यहाँ पे देख सकते हैं। इसी प्रकार से आगे भी हम अपने Pharmacist की जो पोस्टेड और भी पोस्टेड हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे इस प्रकार से इंस्टॉल करते हुए आएंगे। यहाँ serial number 375 allopathic Pharmacist, जो कि नंबर ऑफ पोस्ट एक है, जो कि हमारा ओबीसी के लिए एक पोस्ट है। और आगे बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट जो कि है Pharmacist का पोस्ट। यहाँ पे यहाँ पे आ जाएंगे तो यहाँ पे एलोपैथिक Pharmacist की जो है चार पोस्टेड हैं, जो कि एलोपैथिक Pharmacist की चार पोस्टेड हैं, जो कि आपको मिलेगा। एससी के लिए एक पोस्ट है और ओबीसी के लिए एक पोस्ट, जनरल के लिए एक पोस्ट, ईडब्ल्यूएस के लिए एक पोस्ट। नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर लिया जाए तो फोर पोस्टेड है यहाँ पे, जो कि Pharmacist की हैं। इसमें काफ़ी मेडिकल पैरामेडिकल की वैकेंसी निकली हुई है, लेकिन जो कि हम अपने Pharma Path चैनल के माध्यम से केवल ओनली फॉर फार्मेसी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देते हैं। तो इसमें हम फार्मेसी से रिलेटेड बात कर रहे हैं फुल्ली डिटेल, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो रहने वाली है। तो इसी प्रकार से इसमें देख सकते हैं आप एलोपैथिक Pharmacist जो कि है सेवन पोस्ट निकली हुई है, जो कि आपके कैटेगरी वाइज एसटी के लिए दो पोस्ट, ओबीसी के लिए एक पोस्ट, जनरल के लिए दो पोस्ट और ईडब्ल्यूएस के लिए दो पोस्टेड हैं। इसी प्रकार से आपको seven post total number of post देखने को मिलेगा। तो इतनी पोस्टें जो हैं हमारे जो हैं टोटल अगर जोड़ा जाए, सब जो पोस्ट निकली हुई हैं हमारी, टोटल जो पोस्ट जोड़ा जाए अगर, तो इसमें जो है हमारा फोर्टी फोर पोस्ट जो है Pharmacist की हैं। तो ज़्यादा देर न करते हुए आप इस फॉर्म को अप्लाई करें ताकि आप भी गवर्नमेंट जॉब पा सकें Pharmacist की। आप भी डी फार्मा किए हुए हैं, यहाँ पे allopathic D pharma B pharma के स्टूडेंट आप पे फुल्ली डिटेल पढ़ सकते हैं कि एलिजिबल हैं। आपको पीडीएफ जो है सरकारी रिजल्ट के माध्यम से आपको मिल जाएगी। इसी प्रकार से आप, इसी प्रकार से आप सर्च करके देख सकते हैं, जो कि फुल्ली डिटेल इसमें आपको देखने को मिलेगा। तो इसी प्रकार से आप जब भी आएँ तो यहाँ पे फुल्ली डिटेल देख लें। उसके बाद यहाँ पे पूरा फंक्शन दिया हुआ है कि किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है इस फॉर्म को। इसी प्रकार से एज लिमिट के अकॉर्डिंग अगर आप भी एलिजिबल हैं तो इसको अप्लाई करें, इसको अप्लाई करें फॉर्म को, जो कि आपके लिए काफ़ी बेटर रहेगा। तो फ्रेंड, ये वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सपोर्ट ज़रूर कीजिए, ताकि हम इसी प्रकार से अपने Pharma Path चैनल के माध्यम से आपको वीडियो अपने चैनल के माध्यम से आप तक प्रोवाइड कराते रहें। Thank you friend.